Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. तो देखिए, मई का मंथ जो है स्टार्ट हो चुका है, लेकिन अभी भी मेरे गार्डन में कुछ विंटर के flowers ऐसे हैं जो अभी भी खिल रहे हैं। और ये देखिए, कलांचो है, कैलन कोई भी इसे कहते हैं, और ये देसी वाला है, लेकिन अभी भी जो है इसके फूल काफ़ी अच्छे तरीके से जो हैं मेरे गार्डन में खिल रहे हैं। और ये मैक्सिकन पिटूनिया, ये समर का ही है, समर में काफ़ी अच्छे से खिलता रहता है, ये नवंबर तक भी आराम से खिलता है। और इसमें जो है एक पर्पल शेड भी आता है और एक लाइट पिंक भी आता है। और ये verbena है, verbena देखिए कितने अच्छे से अभी भी ब्लूम हो रहे हैं। विंटर के flowers हैं लेकिन अभी भी अच्छे से खिल रहे हैं मेरे गार्डन में। और ये समर पिटूनिया मैंने इसमें लगाया हुआ था और पीछे मैंने इसमें मैरीगोल्ड भी लगाए हुए थे, तो मैंने वो निकाल दिए हैं। अब जब समर पिटूनिया भी इसमें ख़त्म हो जाएगा सारे, तो मैं इसमें पूरे जो है purslane और portulaca लगा दूंगा, तो काफ़ी सुंदर लगेगा ये पूरा भर, जब भर जाएगा। और ये gazania है, gazania भी काफ़ी मई तक जो है लास्ट तक फ्लावरिंग करता रहता है। और ये देखिए शेड ये वाला कितना प्यारा है। और यहाँ भी कुछ देसी वाले पिटूनिया लगे हुए हैं, अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं ये भी। और ये gazania का शेड एक देखिए, थोड़ा जो है लाइट पिंक में था ये, लेकिन अब जो है धूप के कारण इसका कलर जो है बिल्कुल ही फेड होने लग गया है। और मेरे गार्डन में जो है बिल्कुल भी ग्रीन नेट नहीं है, डायरेक्ट सुबह से ही जो है धूप आनी शुरू हो जाती है और जब तक आ, आ, मतलब कि शाम तक धूप पूरे टेरेस पे रहती है। तो बिना ग्रीन नेट के इतने अच्छे फ्लावरिंग करना, देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। फ्लॉक्स में देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग अभी भी हो रही है। और ये जो पिटूनिया थे मेरे, इतने अच्छी फ्लावरिंग इसमें हो रही है, तो मैंने इसे जो है थोड़ा नीचे रख दिया है। यहाँ जो है इन्हें एक डेढ़ घंटे की तो बहुत अच्छी धूप मिल जाती है, लेकिन फिर सारे दिन यहाँ ठंडक बनी रहती है, बिल्कुल भी धूप नहीं आती। तो मैंने इन्हें यहाँ रख दिया है नीचे, क्योंकि बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहे थे, तो मैं मुझे जो है अभी मन नहीं किया कि मैं इन्हें निकालूं। और ये देखिए मेरे गार्डन की ब्यूटी आज की, ये एस्चर के फूल हैं, बिल्कुल सर्दियों का प्लांट है ये, लेकिन मैंने ये जब नर्सरी से परचेज़ किया था तो जब वो प्लांट ख़त्म होने लगा तो उसके सीड्स इसमें ही गिर गए, तो मैंने इन्हें ऐसे ही रहने दिया और इसमें चार प्लांट्स अपने आप ही ग्रो हो गए। अब देखिए इनका कलर देखिए कितना सुंदर लग रहा है। मई के महीने में भी देखिए कितने अच्छे से जो है एस्चर ब्लूम हो रहा है, कोई इसके कलर में भी कमी नहीं है। और ये चिल्ली का प्लांट तो आपको पता ही है, बहुत ज़्यादा मिर्ची इसमें लगती है, बम्पर जिसे कहते हैं, चिलीज इस पे लगती हैं। और ये कोचिया, देखिए कुछ ही टाइम में देखिए कितने बुशी हो गए हैं प्लांट्स मेरे। और धीरे धीरे काफ़ी प्लांट्स जो है मैंने अपने निकाल दिए हैं। यहाँ भी मैरीगोल्ड्स पड़े थे तो मैंने उन्हें भी जो है हटा दिया है। और ये बोगनविला देसी वाला और dianthus देखिए, dianthus भी मैंने थोड़ी शेड में रखा हुआ है तो काफ़ी फूल आ रहे हैं इसमें भी। और ये गिलाडिया है, दो रंग में है मेरा, एक एक रेड कलर में है और एक येलो कलर में है। ये भी पूरे समर जो है अच्छे से खिलता रहता है। और यहाँ भी कुछ साल्विया में थोड़ी थोड़ी फ्लावरिंग हो रही है और कुछ ऐसे देसी वाले पिटूनिया हैं। नेक्स्ट अपडेट तक शायद मैं इन्हें भी पूरे निकाल दूँ। और ये जो है ये मेरा वेजिटेबल का सेक्शन है। जो भी वेजिटेबल की सीडलिंग होती है, सारे फूलों की सीडलिंग सभी मैं यहीं रखता हूँ। और यहाँ जो है थोड़ी थोड़ी धूप भी मिलती है और थोड़ी देर बाद यहाँ छाया भी आ जाती है, तो अच्छे से यहाँ ये प्लांट्स ग्रो होते रहते हैं। कुछ बेल वाले सब्जियों वाले पौधे भी हैं। तो ये सारा मैंने अपनी वेजिटेबल को ही डेडिकेट की हुई है ये वाली स्पेस। और यहाँ भी जो है मैंने एक लैडर पे जो है अपने portulaca और purslane हैंग कर दिया और देखिए इनमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है अच्छी। यहाँ भी मैंने portulaca लगा दिया है, तो पूरे मैं इसे कवर कर दूंगा तो काफ़ी सुंदर लगेगा ये। यहाँ सनफ्लावर है और येलो वाला लेंटाना है और गमफ्रेना, ये भी लास्ट ईयर का था, मैंने इसे प्रून कर दिया तो यहीं से इसकी ग्रोथ जो है स्टार्ट हो गई। और ये ट्यूब रोज़ के प्लांट्स हैं, रजनीगंधा जिसे कहते हैं, ये मैंने जनवरी में जो है इनके बल्ब्स जो हैं ग्रो किए थे। अब देखिए इनमें कितनी अच्छी स्प्राउटिंग हो गई है, काफ़ी ज़्यादा इसमें बल्ब है। अब देखते हैं कि इसमें इस बार फ्लावरिंग होती है कि नहीं। और ये बालसम का देखिए पूरा प्लांट जो है झुका हुआ है फूलों से, देसी वाला ही है ये, ये भी, लेकिन फ्लावर्स इसके काफ़ी सुंदर लगते हैं, काफ़ी वाइब्रेंट लगते हैं धूप में इसके फूल। और यहाँ भी कुछ ये वाला मेरा सनफ्लावर है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।